हेलो स्टूडेंट, हम इस वीडियो में देखेंगे monocot रूट और Dicot रूट का टीएस। टीएस मतलब ट्रांसवर्स सेक्शन। तो चलिए देखते हैं monocot रूट में सारा अरेंजमेंट सेल्स का। तो पहला जो लेयर आता है उस वो है एपीब्लेमा। एपीब्लेमा जो लेयर है वो आउटर मोस्ट लेयर है और वो single layer of thin cell walled cells की बनी है। आउटर मोस्ट लेयर तो समझते हैं बाहर की लेयर, सिंगल लेयर है ऑफ जो सेल्स हैं उसकी वॉल्स बहुत थिन होती है इसमें, क्योंकि उसका काम है एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर। ये रूट का टीएस हम स्टडी कर रहे हैं तो उसका मेन फंक्शन क्या है, absorption of water from the soil. फिर इसके जो एपिब्लेमा है उसमें बहुत सारे ऐसे यूनिसेल्यूलर रूट सेल्स निकलते हैं, रूट हेयर्स निकल रहे हैं, जैसे ये दिखाई दे रहा है आपको। तो वो यूनिसेल्यूलर एक ही सेल का रूट हेयर एक्सटेंशन बाहर निकला रहता है जो कि पानी एब्जॉर्ब करने का काम करता है और प्लांट को एंकर करके रखता है सॉइल में, पकड़ के रखता है सॉइल में, वाटर और मिनरल्स एब्जॉर्ब करता है। नेक्स्ट लेयर जो आती है वो है कॉर्टेक्स। कॉर्टेक्स जो है ये पूरी वो कॉर्टेक्स होती है। तो कॉर्टेक्स पूरे पैरेन्काइमा सेल्स से फिल अप होती है और इनके बीच में बहुत सारे इंटरसेल्यूलर एयर स्पेसेस रहती है। ये बहुत सारे ज़्यादा नंबर में सेल्स रहते हैं और ये सारे सेल्स की वॉल जो है वो थिन वॉल होती है ताकि वाटर और मिनरल्स जो है वो इजीली पास हो सके ये जो जाइलम तक, क्योंकि वाटर जो है वो जाइलम में पहुंचता है और फिर जाइलम से पूरा पाइपलाइन स्ट्रक्चर होता है जो कि पूरे प्लांट में पानी को प्रोवाइड करते हैं। तो ये जो सेल्स हैं कॉर्टेक्स के, इनका दूसरा काम ये भी है कि वो फूड भी स्टोर करके रखते हैं सेल्स के लिए। नेक्स्ट लेयर आती है एंडोडर्मिस। एंडो का मतलब तो हम समझते हैं, एंडो मतलब इनर और डर्मिस मतलब लेयर। तो ये है एंडोडर्मिस। अंदर की ये जो लेयर आप देख रहे हैं उसका नाम है एंडोडर्मिस। ये जो लेयर है आप उस पर देख रहे हो कि थोड़ा सा ब्लैक भी है, तो वो डिपोजिशन किसका है, तो सुबेरिन का है। सुबेरिन और उसकी एक उसकी एक रिंग जैसा बन रहा है तो उसको बोलेंगे कैस्पेरियन स्ट्रिप। अब इस ये जो है वो अंदर का जो जाइलम और फ्लोएम है उसको प्रोटेक्टेड रखती है ये एंडोडर्मिस। नेक्स्ट नेक्स्ट ले जो आता है वो है स्टीली। स्टीली में दो है, एक तो पेरिसाइकल, ये हो गया स्टीली में पेरिसाइकल और जाइलम फ्लोएम और पिथ, ये तीन चीज़ें हैं स्टीली में। तो स्टीली क्या है, ये ये जो पेरिसाइकल और जाइलम और फ्लोएम का पूरा कॉम्बिनेशन होता है उसको ये लोग स्टीली नाम दिए हैं वेस्कुलर बंडल को।
तो पेरिसाइकल क्या है? पेरिसाइकल जो है वो जो एंडोडर्मिस के नीचे एक और एक सेल्स की लेयर आपको दिखाई दे रही है, ये वाली जो लेयर है सेल्स की वो है पेरिसाइकल। तो वो जाइलम और फ्लोएम को अच्छे से पैक करके रखती है, उसको प्रोटेक्ट करके रखती है। और इसका जो मेन वो है वो कि वो जो जाइलम और फ्लोएम को एक अलग उसका वो देती है, प्रोटेक्ट करके रखती है। नेक्स्ट जो आता है वो है वैस्कुलर बंडल्स। तो वैस्कुलर बंडल्स क्या है? जाइलम और फ्लोएम वैस्कुलर बंडल्स है। तो ये कैसे अरेंज्ड है? ये रिंग शेप में अरेंज है और रेडियल अरेंजमेंट है इनका। और इसमें जो है फ्लोएम जो है वो कहाँ पे अरेंज्ड है? फ्लोएम है वो दो जाइलम के बीच में, ये फ्लोएम है और यह ये जो है वो जाइलम है। दो जाइलम के बीच में फ्लोएम का अरेंजमेंट है। कौन से रूट में? monocot रूट में। अभी हम कौन सा रूट देख रहे हैं? monocot रूट देख रहे हैं, मतलब मेज का रूट हम देख रहे हैं। तो ये जो फ्लोएम है वो दो जाइलम के बीच में होती है और जो रूट्स है उसमें जो आ, दो तरह का होता है, मेटाजाइलम और प्रोटोजाइलम। तो बड़े वाले जो हैं ये इसको बोलेंगे मेटाजाइलम और छोटा जो है उसको बोलेंगे प्रोटोजाइलम। तो प्रोटोजाइलम जो है वो बाहर की तरफ है और मेटाजाइलम सेंटर, ये पिथ है वो सेंटर है उसकी तरफ है। तो इस तरह की अरेंजमेंट को बोलेंगे X arch arrangement. X arch arrangement में जाइलम का जो मेटाजाइलम होता है बड़ा वाला पार्ट वो अंदर की तरफ फेस करता है। और तो ये मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है। और दूसरा है लास्ट में पिथ, तो सेंट्रल पोर्शन है वो पिथ, उसको बोलेंगे पिथ। और उसमें बहुत सारे पेरेन्काइमेटस सेल्स होते हैं जो कि filling up space, filling up cells हैं। जहाँ भी खाली स्पेस होती है वहाँ पेरेन्काइमेटस सेल्स जो है वो स्पेस फिल कर देते हैं और वाटर और फूड स्टोर करने का फंक्शन उनका रहता है, मेन फंक्शन। चलिए आइए देखते हैं नए नेक्स्ट रूट जो है वो Dicot रूट, मतलब सनफ्लावर्स रूट। तो उसका भी जो आ, ये जो है फर्स्ट लेयर वो है एपीब्लेमा। एपीब्लेमा लेयर मतलब सिंगल सेल आउटर लेयर, उसमें कोई गैप नहीं है और उसमें भी रूट हेयर्स एक निकले हुए हैं इस तरह से। ओके, तो नेक्स्ट लेयर इसमें आती है कॉर्टेक्स। कॉर्टेक्स जो है वो वो स्पेस फिलिंग लेयर है। बहुत सारे पेरेन्काइमेटल सेल्स हैं जो कि स्टोर करते हैं फूड और वाटर और मिनरल्स को। तो और आप देखते, देख सकते हो बहुत सारे इंटर सेल्यूलर स्पेसेस हैं ये सब। तो वो क्या करती है, गैसेस को भी अपने अंदर स्टोर करती है, गैसेस ट्रांसफ़र में भी हेल्प करती है ये इंटरसेलुलर स्पेसेस। तो ये इन चीज़ें हैं। अभी नेक्स्ट लेयर आती है एंडोडर्मिस। एंडोडर्मिस लेयर जो है वो एक सिंगल लेयर ही है इसमें, और इसमें कुछ इतना ज़्यादा डिपॉजिट नहीं होता है। पेरिसाइकल की लेयर भी इसमें ही एक है, जाइलम और फ्लोएम है। और पिथ जो होता है इसमें नहीं के बराबर होता है, बहुत ज़्यादा पिथ बड़ा नहीं होता है कंपेयर टू monocot. तो डिफरेंस क्या है Dicot और monocot में? तो है कि ये जो थोड़ा बहुत जो सुबेरिन लेयर थी उसमें और इसमें नहीं थी, उतना ही डिफरेंस रहता है। इसमें जो Dicot में है वो पिथ जो है वो एब्सेंट है या स्मॉल है, बट monocot में पिथ जो है वो ज़्यादा है। तो ये दो तीन डिफरेंस है दोनों के रूट्स के अरेंजमेंट में। इधर भी जो अरेंजमेंट है वो फ्लोएम, फ्लोएम जो है वो कहाँ पे प्रेजेंट है, दो जाइलम के बीच में प्रेजेंट है। और इसका जो अरेंजमेंट है वो कैसा है, डाई आर्च अरेंजमेंट है, मतलब टू के टू और सिक्स का डाई आर्च, थ्री का ट्राई आर्च, फाइव फोर का ट्राई आर्च, पेंट आर्च, ऐसे ये देख रहे हैं आप, ऐसे प्लस फॉर्म में है। और ये क्या है, रेडियल है, ऑल ओवर है। तो इसका है di arch, tetra arch, penta arch, ऐसा टाइप का इसका अरेंजमेंट रहता है। इधर भी है जो फ्लोएम दो जाइलम के बीच में है, और जाइलम का जो मेटाजाइलम बड़ा वाला होता है वो सेंटर में है और छोटा वाला बाहर की तरफ है। तो इस पे भी X arch arrangement of xylem है। तो दोनों रूट्स में कौन सा अरेंजमेंट है जाइलम का, एक्स आर्च अरेंजमेंट है जाइलम का। I hope ये वीडियो आपको समझ में आया है। T S of monocot and dicot root. Like करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए मेरी चैनल को, और कुछ भी डाउट्स है कम्युनिकेट करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। Thank you.